दोस्तों LIC यानी कि life insurance of corporation of India ने अपना डीआरएचपी सेबी के साथ फाइल कर दिया है और पूरी उम्मीद ऐसी की जा रही है कि इस फाइनेंशियल ईयर में यानी कि मार्च तक इसका जो आईपीओ है वो भी आ जाएगा। तो इस वीडियो में हम इस कंपनी के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ों पे बात करेंगे, इसका बिजनेस के बारे में कुछ बात करेंगे और एंड में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि क्या मैं इसके आईपीओ में अप्लाई करने वाला हूं या नहीं करने वाला हूं और क्यों नहीं करूंगा या क्यों करूंगा, उस पर भी हम लोग डिटेल में बात करेंगे। सबसे पहले दोस्तों हम LIC के बारे में अगर बात करते हैं तो आप मुझे लगता है ऑलमोस्ट हर कोई जानता होगा, ये एक लाइफ इंश्योरेंस प्रोवाइड करने वाली कंपनी है। और अगर आप इसकी हिस्ट्री की बात करते हैं तो 1956 में ये कंपनी शुरू हुई थी। और यहाँ पर दोस्तों आपको पता होगा कि 1956 में सिर्फ एक यही कंपनी थी जो लाइफ इंश्योरेंस प्रोवाइड करती थी। और 2000 में पहली बार ऐसा हुआ था कि LIC के अलावा यानी कि जो प्राइवेट कंपनीज हैं उनको सरकार ने अलाउ किया था लाइफ इंश्योरेंस बिजनेस करने के लिए। तो यानी कि थर्टी यानी कि आप लगा लीजिए लगभग 40 इयर्स तक ये सिर्फ इकलौती कंपनी थी जो लाइफ इंश्योरेंस प्रोवाइड करती थी। और पिछले 22 सालों में और 23 प्राइवेट प्लेयर्स भी आ चुके हैं जो लाइफ इंश्योरेंस अभी प्रोवाइड कर रहे हैं LIC के अलावा। और अगर आप पॉलिसीज़ की बात करेंगे तो अभी लगभग 28 करोड़ पॉलिसी होल्डर्स मौजूद हैं LIC के लिए। तो आप समझ सकते हैं कितनी ज़्यादा पॉलिसीज़ बेचती है LIC. 64% टोटल मार्केट शेयर अभी LIC के पास है अगर आप लाइफ इंश्योरेंस के बिजनेस की बात करते हैं। यानी कि पिछले 22 सालों में जो प्राइवेट कंपनीज हैं उन्होंने लगभग 36% जो होल्डिंग थी वो LIC से ले ली है, क्योंकि 2000 में ही ये शुरू हुई थी जो प्राइवेट कंपनीज थी लाइफ इंश्योरेंस में, तो तब उसका 100% शेयर हुआ करता था। 22 सालों में, 21 साल आप मान सकते हैं, लगभग 21 साल में 36% मार्केट शेयर अब प्राइवेट कंपनीज के पास जा चुका है। वहीं दोस्तों अगर हम यहाँ पर इसके नंबर्स पे कुछ बात करें तो सबसे पहले इसके प्रॉफिट्स हम देख लेते हैं, इसके पिछले 2-3 साल के कैसे प्रॉफिट्स रहे हैं। तो यहाँ पर दोस्तों अगर आप इसके पिछले 3 सालों के प्रॉफिट्स देखेंगे तो मार्च 2019 में आप देखेंगे 2600 करोड़ के आसपास के प्रॉफिट थे इसके, जो मार्च 20 में बढ़ के 2700 करोड़ के आसपास हो गए थे। और अगर आप मार्च 21 में इसके प्रॉफिट देखेंगे तो 2900 करोड़ से ज़्यादा का प्रॉफिट LIC ने बनाया था। और अगर आप अभी सितंबर 21 की बात करते हैं तो 1500 करोड़ के आसपास का प्रॉफिट LIC का यहाँ पर देखने को मिल रहा है। तो अगर आप 3 सालों में देखेंगे, अच्छी बात क्या है कि ग्रोथ है और बुरी बात क्या है कि ग्रोथ जो रेट है वो बहुत ज़्यादा इंकरेजिंग नहीं दिख रही है। अगर आप यहाँ पर इसके नंबर देखेंगे पिछले 2-3 सालों में 8-9% की ही ग्रोथ यहाँ पर इसके प्रॉफिट में देखने को मिल रही है। लेकिन उसका दोस्तों एक रीज़न ये भी है कि जो लाइफ इंश्योरेंस सेक्टर है उस पर ही पूरा इम्पैक्ट आया है पिछले एक डेढ़ साल में कोविड नाइन्टीन की वजह से। कोविड नाइन्टीन की वजह से बहुत ज़्यादा क्लेम्स प्रोसेस करने पड़े हैं जितनी भी लाइफ इंश्योरेंस कंपनीज थी उनको, और वहाँ पर उनकी प्रॉफिटेबिलिटी पे बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट आया है। तो वो चीज़ LIC के नंबर्स में भी आपको देखने को मिल रही है। अब दोस्तों अगर हम इसके प्रॉफिट्स को जो अभी ऑलरेडी लिस्टेड कंपनीज हैं यानी कि H D F C life, I C I C Pru, S B I life जो ऑलरेडी अभी लिस्टेड हैं उनके साथ यहाँ पर कंपेयर करते हैं तो आप देखेंगे इसका जो प्रॉफिट है वो 2900 करोड़ के आसपास है। और इसके अलावा जो नेक्स्ट कंपनी आती है वो है S B I life insurance, इसका जो प्रॉफिट है वो 1400 करोड़ के आसपास है, यानी कि आधे से भी कम प्रॉफिट एसबीआई लाइफ का है अगर आप LIC से कंपेयर करेंगे। एचडीएफसी लाइफ की बात करेंगे तो 1300 करोड़ के आसपास का प्रॉफिट है और आईसीआईसी प्रू की बात करेंगे तो 956 करोड़ के आसपास का प्रॉफिट है। ईपीएस की बात करेंगे तो ईपीएस इन चारों में से अभी सबसे कम LIC का नजर आता है 4.7 के आसपास। उसके अलावा आप देखेंगे तो एसबीआई लाइफ का 14.5, एचडीएफसी लाइफ का 6.7 और आईसीआईसी प्रू का 6.6 के आसपास यहाँ पर दिख रहा है अगर आप ईपीएस की बात करते हैं। उसके अलावा नेटवर्थ भी देखेंगे तो नेटवर्थ भी अभी सबसे कम LIC की यहाँ पर दिख रही है। तो मेजरली अगर आप देखेंगे जो प्रॉफिट है वो बहुत ज़्यादा है LIC का, लगभग डबल है अगर आप नेक्स्ट बेस्ट कंपनी से देखते हैं जो कि एसबीआई लाइफ यहाँ पर देखने को मिल रही है। अब दोस्तों ये पिछले 50-60 सालों से कंपनी लगातार जो इंश्योरेंस है उसका काम कर रही है। अब इंश्योरेंस बिजनेस में होता क्या है कि आप एक साथ सारा पैसा नहीं देते हैं, आप 20 सालों के लिए पॉलिसी कराते हैं, आप 30 सालों के लिए पॉलिसी कराते हैं, जिसमें आप लगातार थोड़ा-थोड़ा पैसा लाइफ इंश्योरेंस कंपनी के पास जमा करते जाते हैं। अब उस पैसे का लाइफ इंश्योरेंस कंपनी करती क्या है, वो जो पैसा उनके पास आ जाता है जो उनको 20 सालों में देना होता है या 15-20 सालों में, 30 सालों में देना होता है, उस पैसे को वो फर्दर इन्वेस्ट करते हैं ताकि वो रिटर्न्स उससे रेगुलरली जनरेट कर सके। अब ये सिंस इतनी बड़ी कंपनी है तो अगर आप एसेट अंडर मैनेजमेंट की इसकी बात करेंगे, वो पैसा जो ये अभी मैनेज कर रहा है वो है 39 लाख करोड़ के आसपास। एक मेजर पैसा है इसके पास जो अभी ये मैनेज कर रहा है, क्योंकि 28 करोड़ पॉलिसीज हैं इसकी जो चल रही हैं, तो आप समझ सकते हैं कितना ह्यूज पैसा अभी ये मैनेज कर रहे हैं। तो ये जानना भी बहुत ज़रूरी हो जाता है कि ये कहाँ पे वो पैसा अभी इन्वेस्ट कर रहे हैं। तो अगर आप यहाँ पर दोस्तों देखेंगे, मेजरली जो अपना ये पैसा यहाँ पर लगा रहा है एज ऑन डेट अगर हम बात करते हैं तो 37% जो ये इसका एसेट अंडर मैनेजमेंट है ये सेंट्रल गवर्नमेंट की सिक्योरिटीज में लगा रहा है। उसके बाद 24% जो पैसा है ये स्टेट गवर्नमेंट की पॉलिसीज में कंपनी लगा रही है। और अगर आप इक्विटी की बात करते हैं तो 25% के आसपास पैसा इक्विटी में लगाया जा रहा है। यानी कि जो पैसा आप LIC को देते हैं, अगर आपने LIC की पॉलिसी कराई हुई है तो जो पैसा आप LIC को देते हैं उससे वो रिटर्न कमाने के लिए यहां पर पैसा लगा रहा है। तो मेजरली सेंट्रल गवर्नमेंट का आपको मेजर पैसा दिख रहा है जहां पर ये लगा रहा है, स्टेट गवर्नमेंट की सिक्योरिटीज, और 25% पैसा ये इक्विटी में लगा रहा है। आपने कई बार कई कंपनीज में देखा होगा जहां पर LIC का बहुत मेजर स्टेक होता है, वो रीजन यही है कि बहुत सारा एसेट अंडर मैनेजमेंट LIC के पास है जिसको ये फर्दर यहां पर इन्वेस्ट कर रहा है। तो आप अगर इसमें इन्वेस्ट करते हैं तो ये भी जानना बहुत जरूरी है आपके पास कि ये किन मेजर कंपनीज में पैसा अपना लगा रहा है। तो ये कुछ चीजें हैं दोस्तों LIC के बारे में जो आपको जाननी बहुत जरूरी थी इसके फाइनेंशियल्स के बारे में। अगर आप इसके एम्बेडेड वैल्यू की बात करते हैं, एम्बेडेड वैल्यू देखिए दोस्तों, जैसे कि मैंने आपको बताया एक लाइफ इंश्योरेंस कंपनी जो होती है उसका जो काम है वो 20 सालों में 30 सालों में उसको टोटल प्रॉफिट एक पॉलिसी से अपना एंड में पता चल पाता है। तो एम्बेडेड वैल्यू यहाँ पर लाइफ इंश्योरेंस कंपनीज में निकाली जाती है, जिसको एक तरीके से आप बोला जाता है present value for future profits, और उसमें ऐड किया जाता है नेट एसेट्स। तो यहाँ पर 5 लाख करोड़ से ज्यादा की एम्बेडेड वैल्यू LIC की है। तो इस चीज में तो आपको कोई डाउट नहीं रह गया होगा कि कंपनी वाइज बहुत बड़ी कंपनी LIC है, 70-80 सालों से ये कंपनी लगातार चल रही है और बहुत ज़्यादा इसके पास पैसा है, बहुत ज़्यादा पॉलिसी होल्डर्स हैं और उनके बहुत सारा पैसा एसेट अंडर मैनेजमेंट भी इस कंपनी के पास है। अब दोस्तों बात आती है कि क्या आपको इस कंपनी में इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। ये तो कुछ अच्छी बातें थी जो हमने LIC के लिए की थी। अब कुछ चीज़ों पे बात कर लेते हैं जो यहाँ पर रिस्क है जो LIC से जुड़े हुए हैं। तो दोस्तों सिंस यहाँ पर मैंने आपको बताया था कि ये एक ऐसी कंपनी है जो 50 सालों तक एक मोनोपोली में काम करती थी, पिछले 20 सालों से ये कंपनी अब मोनोपोली नहीं है, प्राइवेट प्लेयर्स यहाँ पर आ चुके हैं, जिसकी वजह से इसका मार्केट शेयर लगातार कम हो रहा है। तो उसमें सबसे पहले ग्रोथ की बात आती है, टोटल प्रीमियम में ग्रोथ कैसी ये कंपनी कर रही है। तो दोस्तों पिछले 5 सालों में अगर आप देखेंगे LIC की जो CAGR growth है प्रीमियम में वो 9% की है, वहीं जो इंडस्ट्री की ग्रोथ है वो 18% के आसपास की है, यानी कि बहुत ज़्यादा डिफरेंस आ चुका है। अब जो नई पॉलिसीज हो रही हैं वो वहां पर जो ग्रोथ हो रही है वो प्राइवेट प्लेयर्स की ज़्यादा यहां पर दिख रही है इन कंपैरिजन टू LIC। दूसरी चीज दोस्तों मार्केट शेयर पे बात करते हैं। जैसे मैंने आपको बताया था 2000 तक 100% था, इस वक्त 64% है, यानी कि लगातार जो इसका मार्केट शेयर है वो कम हो रहा है। पिछले 3-4 सालों में आप देखिए 2019 में 66.4% मार्केट शेयर LIC के पास हुआ करता था, उसके बाद 2020 में 66.2% का रह गया, 2021 तक आते आते वो 64.1 का रह गया, और अगर आप सितंबर 2021 की बात करते हैं तो 63.6% का मार्केट शेयर LIC का है। इससे पता क्या चलता है कि लगातार जो इसका मार्केट शेयर है वो कम हो रहा है, जो कि एक मैटर ऑफ कंसर्न है अगर आप इन्वेस्ट करने के बारे में इसमें सोच रहे हैं। अब ऐसा दोस्तों क्यों हो रहा है, इसका मार्केट शेयर क्यों कम हो रहा है? आप दोस्तों अगर प-, जाएंगे ऑनलाइन, आजकल ऑनलाइन अगर आप पॉलिसी खरीदते हैं तो सबसे फेमस जो वेबसाइट है वो पॉलिसी बाजार डॉट कॉम है। वहां पर इन्होंने अब जाकर अपने आप को लिस्ट किया है, यानी कि जो मेजर इसकी जो अभी तक सेलिंग चल रही थी वो वैसे ही पुराने ज़माने के तरीके से चल रही थी कि एजेंट्स को इन्होंने रखा हुआ था, वो एजेंट्स जा जाकर सेल कर रहे थे। तो आप यहाँ पर दोस्तों देखिए एजेंट्स के थ्रू इनका जो मेजर न्यू बिजनेस है वो कितना आता है। 2019 में देखिए 96.69% जो इनका बिजनेस है, न्यू बिजनेस है, प्रीमियम, वो एजेंट की तरफ से आता था। 2020 में 95.73, 2021 में ये घटकर 94.77 हो गया था। और अगर आप सितंबर 21 की बात करते हैं तो 96.42% के आसपास का जो इसका टोटल बिजनेस है वो एजेंट्स के थ्रू आता है। आज के ज़माने में भी दोस्तों अगर आप इमेजिन करिए कोई ऐसी कंपनी है जो सिर्फ ऑफलाइन मेजरली अपनी पॉलिसीज बेच रही हैं, तो ये कितना मेजर रिस्क आज के ज़माने के हिसाब से हो जाता है, वो चीज़ भी आपको यहाँ पर याद रखनी है। अच्छी बात क्या है कि देखिए 64% इसका शेयर है, लेकिन इसके बाद जो नेक्स्ट कंपनी आती है वो आती है एसबीआई लाइफ, जिसका जो मार्केट में शेयर है वो लगभग साढ़े सात आठ परसेंट के आसपास ही है। बहुत कम शेयर है इसके अलावा जितनी कंपनीज का है। अब दोस्तों बात आती है कि क्या मैं LIC के आईपीओ में इन्वेस्ट करने वाला हूं या नहीं करने वाला हूं। तो दोस्तों देखिए, मुझे ऐसा लगता है कि लाइफ इंश्योरेंस सेक्टर आने वाले टाइम में बहुत अच्छे तरीके से ग्रो होने वाला है, इसमें कोई डाउट नहीं है। आने वाले 10, 12, 15 सालों में जो पेनिट्रेशन है इंडिया में वो लाइफ इंश्योरेंस सेक्टर में और ज़्यादा बढ़ने के बहुत ज़्यादा चांसेस है। लेकिन मुझे लगता है कि जो लाइफ इंश्योरेंस की पेनिट्रेशन बढ़ेगी उसमें धीरे-धीरे जो प्राइवेट इंश्योरेंस की कंपनीज हैं वो LIC से ऐसे ही मार्केट शेयर धीरे-धीरे लेती जाएगी, क्योंकि LIC को आदत भी नहीं है, वो जो कंपटीशन अब इसको 20 सालों से झेलना पड़ रहा है उसको उसके साथ सर्वाइव करने का, तो वो चीज़ बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाती है। और दूसरी चीज़ दोस्तों, जो प्राइवेट इंश्योरेंस कंपनीज होती हैं वो प्रॉफिट के लिए काम करती हैं। वहीं LIC जो है, सिंस ये एक गवर्नमेंट कंपनी है, मुझे नहीं लगता कि ये बहुत ज़्यादा फोकस आने वाले टाइम में भी प्रॉफिट पे करेंगे, वो चीज़ भी मुझे यहाँ पर डाउटफुल लगती है। और एट the and एक सरकारी कंपनी है तो प्रॉफिट पे कितना ज़्यादा फोकस होगा इस पे भी बहुत ज़्यादा डाउट रहता है। लेकिन मुझे लगता है कि आने वाले टाइम में यहाँ से LIC का जो शेयर है, मार्केट शेयर, वो लगातार कम होता हुआ हमें दिखेगा, वहाँ पर प्रॉफिटेबिलिटी भी कम होती दिखेगी। लाइफ इंश्योरेंस सेक्टर ग्रो होने वाला है, लेकिन मुझे लगता है उसमें private insurance, SBI life, HDFC life, ICICI Pru ऐसी कंपनीज ज़्यादा ग्रो होंगी इन कंपैरिजन टू LIC। और आने वाले टाइम में आपको ये भी देखने को मिलेगा कि सिंस ये कंपनी अब लिस्ट हो रही है तो बहुत ज़्यादा स्क्रूटनी इसकी की जाएगी। अभी कोई ज़्यादा बात नहीं करता कि LIC ने कहाँ पर पैसा इन्वेस्ट किया है। जो हमने देखा है कि 39 लाख करोड़ के आसपास इसके पास एसेट अंडर मैनेजमेंट है। अभी कोई ज़्यादा बात नहीं करता कि ये कहाँ पे इन्वेस्ट कर रहा है वो पैसा, लेकिन आने वाले टाइम में जब ये लिस्ट हो जाएगी तो ये कहाँ पैसा किस इक्विटी में इन्वेस्ट करेगा, कहाँ से बुक करेगा, बहुत ज़्यादा स्क्रूटनाइज उस चीज़ को किया जाएगा। और मुझे लगता है कि यहाँ से आने वाले टाइम में इसका जो मार्केट शेयर है वो लगातार कम होगा। तो मैं पर्सनली इसमें इन्वेस्ट नहीं करने वाला हूँ और मैं आप लोगों को भी यही बोलूँगा कि इन्वेस्ट करते हुए इससे जो जुड़े हुए रिस्क हैं उसका ध्यान रखें। माना ये बहुत बड़ा आईपीओ आने वाला है, बहुत बड़ी कंपनी है ये, और अगर आप टोटल इन्वेस्टमेंट की बात करें तो लगभग 5% स्टेक गवर्नमेंट इसमें सेल करने वाली है और सारा ही ये ऑफर फॉर सेल होगा, जहां जिससे गवर्नमेंट अपना 5% स्टेक सेल करेगी। बाकी दोस्तों एक बारी जब एक्चुअल वैल्यूएशंस आ जाएंगी तब भी हम एक बारी बात करेंगे कि अगर इसकी वैल्यूएशंस बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव लेवल पे आई तो उस वक्त क्या करना चाहिए। तो तब तक के लिए दोस्तों आज बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ LIC को समझने में आपको इस वीडियो ने हेल्प किया होगा। अगर इस वीडियो से आपकी हेल्प हुई हो, आपकी अंडरस्टैंडिंग बढ़ी हो, तो इसको लाइक ज़रूर कर दीजिएगा वीडियो को। धन्यवाद।